नमस्कार मित्रों, तो सर स्वागत है आपका संस्कृत के एक और नए टॉपिक में। तो जैसा कि हमने आपसे पिछली वीडियो में कहा था कि हम इस जो हमने विभक्ति प्रश्न की जो वीडियो का जो टॉपिक लिया है उसे हम पूरा कर देंगे। तो जो बाकी के प्रश्न थे वह हमने उस वीडियो में किए हैं और जो आगे के प्रश्न हैं वो इस वीडियो में आपको पूरे मिलेंगे। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो हमने प्रश्न लिया उसकी ओर चलते हैं हम। तो यहाँ पे क्या लिखा है, तो सबसे पहले जो प्रश्न है वो हमने जैसा कि आपसे कहा था ये जो है असत्य या असत्य सत्य को आपको इसमें से ढूंढना है क्या है ये। तो क्या लिखा है यहाँ पे भी, तो यहाँ लिखा है तेन रूप में तृतीया विभक्ति है। तो क्या ये सही है, क्या ये गलत है? तो यदि आपको इसका उत्तर पता है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, या नहीं पता है तो आप इसका आंसर यहाँ पे देख सकते हो। तो ये सत्य है। तो तेन यहाँ पे तृतीय विभक्ति होती है और इसका जो है आपका मूल शब्द वो तत् है और तत् मतलब होता है उसे। तो आपने ये पढ़ा होगा, उस जो भी हम उपयोग करते हैं या जैसा हम बोलते हैं तो उस तरह से आपका उसमें एक रूप रहता है वो तृतीय विभक्ति में कि वहाँ पे आपका ये तेन बन जाता है। तो ये सत्य है। अब नेक्स्ट जो प्रश्न हम लेते हैं वो है कि जो रमया है रूप पंचमी और षष्ठी विभक्ति में बनता है। तो ये आपको बताना है कि रमया जो शब्द है वो पंचमी और षष्ठी विभक्ति में एक सा रहता है या फिर और कुछ बात है। तो पहले आप देख लीजिए इसका उत्तर क्या है। तो जी हाँ, ये सत्य है ये भी। तो जो रमया हमारा जो मूल शब्द है उसकी जो विभक्ति होगी वो या तो पंचमी या फिर षष्ठी या फिर दोनों हो सकती है। तो ये भी सत्य है। और जितने भी हमने आपको प्रश्न कराए हैं और ये जो करा रहे हैं वे सारे के सारे बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम में और आपके बोर्ड एग्जाम में पक्के आने वाले हैं। तो यदि आपको अभी भी ये विश्वास नहीं है तो आप जो लास्ट ईयर के पेपर हैं उनको आप जाके देख सकते हो। तो चलिए अब हम दे, देखते लेते हैं यहाँ पे हमारा नेक्स्ट प्रश्न। तो देखिए यहाँ पे हमारा लिया गया है रमान। तो इसी तरह से मैं कुछ वाक्य लूँगा, जो शब्द लूँगा, उनके आपको बताना है कि उनकी क्या विभक्ति है या वो किस तरह से बने हैं। तो इसका उत्तर देखिए आप। तो रमान में आपसे पूछा मैंने कि कौन सी विभक्ति है, तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो यहाँ पे है षष्ठी विभक्ति। तो रमान में जो है हमारा षष्ठी विभक्ति होता है और ये जो रमा है उससे आपका आया है स्त्रीलिंग से, तो इसकी क्या कौन सी विभक्ति है, षष्ठी विभक्ति। और रमा इसमें आपकी हो जाएगी प्रथमा और पितृ में हो जाएगी आपकी चतुर्थी। तो ये सारी की सारी जो मैं आपको बताते जा रहा हूँ उनको आप या तो स्क्रीनशॉट लेके याद कर सकते हो या फिर इन्हें आप इसी तरह से देख के याद कर सकते हो। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न और हम लेते हैं। तो वो वो जो हम प्रश्न लेने वाले हैं वो भी बेहद महत्वपूर्ण है, तो उन्हें भी आप ध्यान से देखिए। तो यहाँ में हम लेने वाले हैं वो है कि तस, यहाँ पे आपको हम देखिए कैसा देंगे। प्रश्न को समझिए, पहले जो चीज़ होती है वो है प्रश्नों को समझना।
अब हम गलती क्या कर देते हैं संस्कृत में कि हम प्रश्न को ही नहीं समझते हैं, वो सबसे बड़ी गलती होती है। तो यहाँ यहाँ पे आपको देखना है कि प्रश्न में हमसे पूछा क्या है, फिर उसका हमको उत्तर क्या देना है, वो आपको यहाँ पे देखना होता है। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, तस्य अथवा साधु भी इनमें विभक्ति वचन है। तो यहाँ पे दो चीज़ें पता करनी है, पहला है विभक्ति और वचन, है ना। तो विभक्ति वचन पता करने हैं आपको, और दो चीज़ें आपको दी गई हैं, तस्य दिया है और साधु भी दिया। तो आप या तो तस्य का पता करके बता दो या फिर हमको साधु भी का पता करके बता दो। तो हम आपको दोनों का बताने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बताएंगे आपको तस्य के बारे में। तो देखिए तस्य में कौन सी विभक्ति और कौन सा वचन। तो तस्य में आपका हो जाएगा षष्ठी विभक्ति एक वचन के साथ, ये जो बना है आपका। और मैंने आपको सिर्फ राम और कवि की विभक्ति जो है पिछली जो वीडियो थी उसमें बताया था, बट अब अगली जो वीडियो रहेगी उसमें आपको जो तस्य हुआ और जितनी भी हमारी सारी विभक्ति होती है अकारांत इकारांत, उनको मैं वन बाय वन करके बताने वाला हूँ। तो अब देखिए यहाँ पे साधु भी की विभक्ति, तो वह हो जाएगा आपका तृतीय विभक्ति यहाँ पे है और बहुवचन है। तो देखिए हम इन शब्द की बात कर रहे हैं, आपको और कुछ नहीं देखना है। यहाँ पे जो तस्य लिखा है उसमें षष्ठी भी एक वचन है विभक्ति है, और जो साधु भी लिखा है उसमें तृतीय विभक्ति बहुवचन है। यहाँ पे इसका ये अर्थ है, और कुछ नहीं समझना आपको, समझे आप। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न हम लेते हैं। अब है हमारा तस्याम अथवा पित्रा, इनमें विभक्ति वचन है। तो या तो आप तस्याम का बता दीजिए या फिर पित्रा का बता दीजिए। तो यहाँ पे तस्याम का क्या है वो आप देख लीजिए। तो तस्याम में आपकी है सप्तमी विभक्ति एक वचन के साथ, और पित्रा में है आपकी तृतीय विभक्ति एक वचन के साथ। तो धन्यवाद मित्रों आपका इस वीडियो को देखने के लिए, इस लेक्चर को कम्प्लीटली देखने के लिए। और इस वीडियो में इतना ही था, और जो आगे की वीडियो जो आने वाली हैं वो आपकी आएंगी क्लास टेन साइंस के सॉल्यूशन। ये जितने भी प्रकार के आपको सॉल्यूशन चाहिए उनकी आप हमें वीडियो जो भी चाहते हैं उसको आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, आपको हम वीडियो दे देंगे। तो धन्यवाद।